Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 4 का Part-2। तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं सेकंड पार्ट, क्वेश्चन नंबर 31। ऋतु के आधार पर कितनी प्रकार की फसलें की जाती हैं? ऋतु के आधार पर कितनी प्रकार की फसलें की जाती हैं, मतलब ऋतु के आधार पर जो फसलें हैं वो कितनी प्रकार से वर्गीकृत की जा सकती हैं। तो कितने प्रकार से की जा सकती हैं? वो है तीन प्रकार, खरीफ की फसल, रबी की फसल और जायद की फसल। देखिए हम इसको, अ, बहुत छोटी क्लासेस से पढ़ते आते हैं। खरीफ की फसल, रबी की फसल और जायद की फसल। खरीफ की फसल कब की जाती है? वर्षा ऋतु में की जाती है। रबी की फसल शीत ऋतु में की जाती है और जायद की फसल ग्रीष्म ऋतु में की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। बाजरा, मक्का, चावल किस प्रकार की ऋतु फसलें हैं? बाजरा, मक्का, चावल किस प्रकार की ऋतु फसलें हैं? किस प्रकार की हैं? ये खरीफ की फसलें हैं। ये कौन सी फसलें हैं? खरीफ की फसल हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। गेहूं, जौ, चना, सरसों किस प्रकार की ऋतु फसलें हैं? गेहूं, जौ, चना, सरसों किस प्रकार की ऋतु फसलें हैं? तो किस प्रकार की हैं? ये रबी की फसलें हैं। वो किसकी थी? वो खरीफ की थी। और ये किसकी हैं? रबी की फसलें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। फल, सब्जी, रजगा, बरसीम किस प्रकार की फसल है? फल, सब्जी, रजगा और बरसीम किस प्रकार की फसल है? देखिए बरसीम क्या है? बरसीम के ऊपर एक बार क्वेश्चन भी आ चुका है। बरसीम क्या है? बरसीम एक प्रकार की घास है, है ना। तो ये फसल किसकी है? ये फसल आपकी जायद की फसलें हैं। किसकी फसल है? जायद की फसलें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। पिछले दो दशकों में खाद्यान्न फसलों के स्थान पर किन फसलों का प्रतिशत बढ़ा है? हमारे यहाँ पे क्या हुआ है, खाद्यान्न फसलें जैसे गेहूं, जौ, बाजरा जो खाने के काम आती हैं, उन फसलों के स्थान पर किसी अन्य फसलों का प्रतिशत बढ़ रहा है और खाद्यान्न फसलों का कम हो रहा है। तो किन किस टाइप की फसलों का प्रतिशत बढ़ा है? तो वो है तिलहनी फसलें। तिलहनी फसलों का उत्पादन बढ़ने लगा है पिछले दो दशकों से और मुख्यतः सोयाबीन की फसल काफी मात्रा में इसका प्रतिशत बढ़ा है उत्पादन के लिए, इसकी फसल ज्यादा की जाने लगी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। गेहूं के लिए अनुकूलतम वातावरण कैसा होना चाहिए?
गेहूं के लिए अनुकूलतम वातावरण कैसा होना चाहिए? तो देखिए, जिस वातावरण में उगती है, शीत ऋतु फसल है एक तो, तो ये निश्चित रूप से शीत ऋतु में ही उगाई जाती है। मध्यम तापमान इसको चाहिए बुवाई के लिए, और जब इसकी कटाई की जाती है उस वक्त तेज धूप रहे तो इसके लिए अच्छा होता है। और इसके लिए मिट्टी कैसी चाहिए? इसके लिए जलोढ़ मिट्टी चाहिए। कौन सी? जलोढ़ मिट्टी या एलुवियल सॉइल इसके लिए यूज की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य की मुख्य खाद्यान्न फसल कौन सी है? राजस्थान राज्य की मुख्य खाद्यान्न फसल कौन सी है? यानी राजस्थान में मुख्यतः कौन सी फसल का यूज होता है खाने के लिए? वो है गेहूं की फसल। हमारे राजस्थान में गेहूं का सबसे ज्यादा खाद्यान्न फसल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादन कहाँ किया जाता है? देखिए, यहाँ बात हो रही है भारत की, तो भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो वो किया जाता है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में गेहूं सर्वाधिक पैदावार होती है भारत में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गेहूं व चावल के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? गेहूं व चावल के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो देखिए, भारत का विश्व में दूसरा स्थान है और पहला स्थान चीन का है। पहला स्थान किसका है? चीन का। गेहूं के अंदर भी, गेहूं में भी चीन प्रथम श्रेणी में है, मतलब पहला सबसे ज्यादा उत्पादन चीन के अंदर होता है और दूसरा भारत के अंदर होता है। और यही स्थिति चावल के अंदर भी है। चावल के उत्पादन में भी चीन का स्थान पहला है और दूसरा स्थान भारत का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गेहूं की फसल राजस्थान के किन जिलों में सामान्यतः की जाती है? गेहूं की फसल सामान राजस्थान के किन जिलों में सामान्यतः की जाती है? किन राज्यों, किन स्टेटों में की जाती है, सॉरी किन जिलों में की जाती है? श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, भीलवाड़ा, टोंक, पाली, अजमेर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा जिलों में गेहूं की फसल की जाती है। गेहूं की फसल राजस्थान में श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, भीलवाड़ा, टोंक, पाली, अजमेर, डूंगरपुर व बांसवाड़ा में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बाजरा के लिए अनुकूलतम वातावरण कैसा होना चाहिए? बाजरा के लिए अनुकूलतम वातावरण कैसा होना चाहिए? तो कैसा होना चाहिए? शुष्क जलवायु की फसल है ये, है ना, और रेतीली मिट्टी इसके लिए काफी अच्छी होती है, कम वर्षा इसके लिए चाहिए और उच्च तापमान चाहिए, जैसा कि हमारे रेगिस्तानी क्षेत्रों में के आसपास के जो क्षेत्र होते हैं वहां पर ऐसा तापमान मिलता है, ऐसी ही मिट्टी मिलती है और ऐसी ही शुष्क जलवायु मिलती है। और चीका युक्त जलोढ़ मिट्टी चाहिए। क्या क्या चाहिए? शुष्क जलवायु, रेतीली मिट्टी, कम वर्षा और उच्च तापमान और चीका युक्त जलोढ़ मिट्टी बाजरा के लिए अनुकूलतम वातावरण पैदा करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान भारत में बाजरा उत्पादन में किस स्थान पर आता है? राजस्थान भारत में बाजरा उत्पादन में किस स्थान पर आता है? अर्थात भारत के अंदर सर्वाधिक उप, जो किसमें किया जाता है? राजस्थान में बाजरा का उत्पादन किया जाता है। भारत में बाजरा उत्पादन सबसे प्रथम स्थान पे कौन में कहाँ किया जाता है? राजस्थान के अंदर किया जाता है। यानी सबसे ज्यादा बाजरा पैदाइश कहाँ होती है? राजस्थान के अंदर होती है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्रफल में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्रफल में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? ये क्वेश्चन आया भी है तो इसको याद रखिएगा। ये फसल है बाजरा। राजस्थान के अंदर सर्वाधिक क्षेत्रफल में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? बाजरा है, जबकि राजस्थान की मुख्य खाद्यान्न फसल गेहूं है। इस बात का आप विशेष ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में किन जिलों में मुख्यतः बाजरा की खेती की जाती है? राजस्थान में किन जिलों में मुख्यतः बाजरा की खेती की जाती है? किन में की जाती है? पश्चिमी राजस्थान में पूरे में की जाती है। जयपुर, दौसा, भरतपुर, करौली और सवाई माधोपुर में भी बाजरा की खेती की जाती है। नेक्स्ट देखिए, चावल की खेती के लिए किस प्रकार की अनुकूलताएं आवश्यक हैं? चावल की खेती के लिए किस प्रकार की अनुकूलताएं आवश्यक हैं? तो देखिए, उपोष्ण में उष्ण कटिबंधीय प्रदेशों में होती है, है ना, और उच्च तापमान इसके लिए चाहिए और अधिक आर्द्रता यानी वर्षा और आर्द्रता इसको ज़्यादा चाहिए, तो ये अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में ही होती है। और चीका युक्त जलोढ़ व काली मिट्टी, चीका युक्त जलोढ़ व काली मिट्टी में इसकी पैदाइश अच्छी होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में चावल की खेती सामान्यतः किन जिलों में की जाती है? राजस्थान में चावल की खेती सामान्यतः किन जिलों में की जाती है? तो देखिए, हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, कोटा, बूंदी, झालावाड़, बारां, उदयपुर और चित्तौड़गढ़ आदि जिलों में इसकी खेती की जाती है सामान्य तौर पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मक्का की फसल के लिए आवश्यक जलवायु कैसी होती है? मक्का की फसल के लिए आवश्यक जलवायु कैसी होती है? तो देखिए, अधिक तापमान इस फसल के लिए चाहिए और इसके लिए उपजाऊ लाल काली मिट्टी होना अच्छा होता है। तो मक्का की फसल ऐसे स्थानों पर की जाती है जहां तापमान अधिक रहता हो और उपजाऊ लाल काली मिट्टी वहां पाई जाती हो। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
मक्का की फसल राजस्थान के किन जिलों में होती है? मक्का की फसल राजस्थान के किन जिलों में खेती की जाती है? तो वो है चित्तौड़गढ़, उदयपुर, भीलवाड़ा, बांसवाड़ा और डूंगरपुर। चित्तौड़गढ़, उदयपुर, भीलवाड़ा, बांसवाड़ा और डूंगरपुर में मक्का की फसल राजस्थान में की जाती है। सर्दियों में मेवाड़ का प्रमुख भोजन क्या होता है? सर्दियों में मेवाड़ का प्रमुख भोजन क्या होता है? तो सर्वाधिक जो प्रिय भोजन वहां पर उस वक्त होता है सर्दियों में वो मक्का है। मक्का सर्दियों में मेवाड़ का प्रमुख भोजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चना की कृषि मुख्यतः राजस्थान के किन राज्यों में की जाती है? चना की कृषि मुख्यतः राजस्थान के किन राज्यों में की जाती है? तो हनुमानगढ़ और गंग, श्री गंगानगर, और इनमें तो मुख्यतः रूप से की जाती है, लेकिन अन्य जैसे अलवर हुए, भरतपुर, जयपुर, दौसा, टोंक, करौली, सवाई माधोपुर, उदयपुर, बांसवाड़ा, कोटा और झालावाड़ में भी चना की खेती की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चना के अतिरिक्त किन दलहन फसलों का उपयोग किया जाता है? चना के अतिरिक्त किन दलहन फसलों का उपयोग किया जाता है? तो उसमें मुख्यतः जो आती हैं वो है मूंग, मोठ, उड़द और अरहर आदि। इन फसलों का यहाँ पर खेती की जाती है और उपयोग भी काफी मात्रा में होता है। चना के अतिरिक्त कौन सी आपकी दलहन फसलें हैं? मूंग, मोठ, उड़द और अरहर आदि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरसों प्रदेश किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। सरसों प्रदेश किसे कहा जाता है? सरसों प्रदेश राजस्थान को कहा जाता है। राजस्थान को सरसों का प्रदेश कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि भारत का सबसे बड़ा सरसों उत्पादक जो राज्य है वो कौन सा है? राजस्थान है। भारत का सबसे बड़ा सरसों उत्पादक राज्य राजस्थान है। इस वजह से राजस्थान को सरसों का प्रदेश कहा जाता है या सरसों प्रदेश कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस जिले में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है? किस जिले में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है? किस किस जिले में है? भरतपुर के सेवर में। भरतपुर के सेवर में ये स्थित है राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के प्रमुख सरसों उत्पादक कौन से हैं? राजस्थान के प्रमुख सरसों उत्पादक कौन से हैं? तो कौन से हैं? भरतपुर, अलवर, धौलपुर, सवाई माधोपुर और करौली। उत्तर में श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर। कौन कौन से? भरतपुर, अलवर, धौलपुर, सवाई माधोपुर और करौली, और उत्तर साइड में श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मूंगफली की खेती राजस्थान राज्य की कितनी कृषि भूमि में की जाती है? मूंगफली की खेती राजस्थान राज्य की कितनी कृषि भूमि में की जाती है? तो तीन लाख हेक्टेयर भूमि लगभग इस क्षेत्र में क्या की जाती है? खरीफ की फसल है ये, और मूंगफली की खेती लगभग तीन लाख हेक्टेयर क्षेत्र में की जाती है। राजस्थान के, राजस्थान राज्य के लगभग तीन लाख हेक्टेयर भूमि में खरीफ की फसल मूंगफली की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मूंगफली किन जिलों में सामान्यतः उत्पादन हो रहा है? मूंगफली किन जिलों में सामान्यतः उत्पादन हो रहा है? श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, चित्तौड़गढ़ व जयपुर आदि। श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, चित्तौड़गढ़ व जयपुर आदि में इसका हो रहा है और बीकानेर में भी कुछ वर्षों से इसका प्रसार होने लगा है। बीकानेर में भी कुछ वर्षों से मूंगफली की जो पैदाइश उत्पादन है वो होने लगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रमुख औद्योगिक फसल किसे कहा जाता है? प्रमुख औद्योगिक फसल किसे कहा जाता है? कपास की फसल जो है वो प्रमुख औद्योगिक फसल कहा जाता है। कपास की फसल को प्रमुख औद्योगिक औद्योगिक फसल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कपास का मुख्यतः उत्पादन राजस्थान में कहाँ होता है? कपास का मुख्यतः उत्पादन राजस्थान में कहाँ होता है? तो कहाँ होता है? श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, मेवाड़ व हाड़ौती प्रदेश में। कहाँ होता है कपास का मुख्यतः उत्पादन? श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, मेवाड़ व हाड़ौती प्रदेश में। आपने अभी तक जितनी भी कृषि देखी होंगी तो आपने इस चीज को नोट किया होगा कि श्रीगंगानगर और हनुमानगढ़ लगभग लगभग सभी में है, तो इस चीज को याद रखिएगा। तो श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, मेवाड़ व हाड़ौती प्रदेश में कपास का मुख्यतः उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में आधुनिक कृषि फॉर्म किस स्थान पर स्थित है? राजस्थान में आधुनिक कृषि फॉर्म किस स्थान पर स्थित है? देखिए ये अभी तक आया नहीं है, लेकिन ये निश्चित रूप से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कभी भी आ सकता है, तो इसको याद रखिएगा। श्री गंगानगर के सूरतगढ़ क्षेत्र में, श्री गंगानगर के सूरतगढ़ क्षेत्र में आधुनिक कृषि फॉर्म स्थित है। और इसी से संबंधित ये क्वेश्चन भी है, राजस्थान के आधुनिक कृषि फॉर्म किस उद्देश्य हेतु स्थापित किया गया है? राजस्थान में जो आधुनिक कृषि फॉर्म है वो उसका उद्देश्य क्या है, क्यों स्थापित किया गया है उसे? तो उसका कारण है उन्नत कृषि व पशुओं पशुओं की नस्लों को विकसित करने हेतु, यानी उन्नत कृषि और उन्नत प्रकार के जो पशु हैं उनकी नस्लों को विकसित करने हेतु इस आधुनिक कृषि फॉर्म का स्थापित किया गया है। और इसका सिंचाई वगैरह का जो कार्य है वो इंदिरा गांधी नहर से किया जाता है। तो ये था आपका आखिरी क्वेश्चन इस चैप्टर का। तो इसी के साथ होता है आपका ये चैप्टर समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।